जो कि हमारे पड़रोत से पास में ही है च्छतरपूर में तो हमारे गाउं में आप देख सकते हैं हमारे गाउं का घर सेम इसी तरह का है बगेश्वर्ध महाराज जी का घर अब तु न्यू घर वन गया है तेकिन जहां पहले उनका बचपन बीता है अभी तक थे वही सेम हमार घर की तरह उनका भी घर था और हमारा घर पड़रोत में है यहां बचपन में भगेश्वर्ध महाराज हमारे घर यहां हमारे गाउं घूमने आते थे कई बार यहां उन्होंने भागवत कथा स्री राम कथा अयोजन किया है आप लोगों को कैसा लग रहा है आप लोग हमें इसकूल आप लोग देख सकते हैं चारों तरफ बिल्डिंग बनी हुई है यहां इसकूल है यहां ग्राउंड में भी थंडियों में कभी-कभी बैठते थे और ज्यादा रों रमार की जब कहते हैं ने क्या अंताच्छडी होती है जब अंताच्छडी होती थी रामार की चुनाई यही सब करते थे यहां खेले कूंदे आते थे बहुत मस्ती करते रहें तो आयते तो हम लोग सभी बच्चे लोग नहीं जानते थी क्या होता है क्या नहीं होता आने से तो सब लोग बोले शरलोग की फूल उन पर बरसाईए गजब आए तो हम लोग तो तीन पर जब उनका फिबाजन भी किया गया सब लोग फिबाद भी सब लोग डाते थे ऐसी नहीं ऐसी किया जाता है बहुत हासी आती बहुत मस्ती किये हैं आप भी जरूराइं प्ररावत के नाजितिक चतरपूर में जहां वगिश्यद हम महराज का गाउं है भग्मान जी का मं तो फिर मिलते हैं ऐसे अंगले वीडियो में तक तक के लिए नवशकर और अपनी अर्जी लगाने तो आप पर सदा क्रेपा बने रहे बाला जी महराज की बोलो बाला जी महराज की जै बोलो बगिश्यवर्दा महराज की जै जैँ बसी बड़ियो अवे निकती जाराए लाइ रहे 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 हैं सुपार अरे ब्राज की रहे हैं यंदाू का जांए जाने जार नाँ जानुजए रहे हैं डूरा जान दोंडावा बाल जानुजए की हम आजिए आप आप देख सकते हैं हमारे मंदीर के आप दर्छिन का लिए खेर हम आपको अपने बबबाजी से में लाता है और अंगले वोडियो में हम आपको बागेश्थः धम के और भी जनकारी देएंगे के बागेश्थः धम महाराज कैसे जाए और उनके दर्शन कैसे करें और जी कैसे लगाएं तो फिर मिलते हैं ऐसे अंगले वीडियों में तब तक के लिए नवस्कार